Maharashtra की सभी 288 सीटों पर 20 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव में कुछ सीटों पर वंशवाद की राजनीति को लेकर दिलचस्प मुकाबले देखने को मिलेंगे। चुनावी मैदान में कई परिवारों के सदस्य एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं, जिससे राजनीति में रिश्तेदारों के बीच तकरार और प्रतिस्पर्धा का नया अध्याय जुड़ रहा है। चलिए आपको बताते हैं कहां होने वाले हैं हाई प्रोफाइल मुकाबले एक ही परिवार के अंदर। पवार परिवार का हाई प्रोफाइल मुकाबला। महाराष्ट्र के सियासी इतिहास में ये पहला मौका नहीं है जब पवार परिवार के बीच चुनावी टक्कर हो रही है। इस बार बारामती विधानसभा सीट पर sharad pawar की एनसीपी और एसपी के उम्मीदवार युगेंद्र पवार अपने चाचा और उप मुख्यमंत्री ajit pawar के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। कन्नड़ में पति पत्नी के बीच टकराव। छत्रपति संभाजीनगर के कन्नड़ निर्वाचन क्षेत्र में एक अनोखा मुकाबला देखने को मिलेगा। यहाँ निर्दलीय उम्मीदवार हर्षवर्धन जाधव अपनी अलग रह रही पत्नी और शिवसेना के उम्मीदवार संजना जाधव के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। देशमुख परिवार भी चुनावी दौड़ में। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री विलासराव देशमुख के बेटे और कांग्रेस के उम्मीदवार अमित देशमुख और उनके भाई धीरज देशमुख लातूर और लातूर ग्रामीण सीट से चुनावी मैदान में हैं। राणे परिवार का भी चुनावी संघर्ष। बीजेपी सांसद और पूर्व मुख्यमंत्री नारायण राणे के बेटे नितेश राणे और नीलेश राणे शिवसेना और बीजेपी के उम्मीदवार के तौर पर कुडाल और कड़कवली सीट से चुनावी मैदान में हैं। ठाकरे परिवार का चुनावी मुकाबला। मुंबई में ठाकरे परिवार के सदस्य भी अलग अलग सीटों पर चुनावी मुकाबले में हैं। आदित्य ठाकरे, जो शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के मौजूदा विधायक हैं, वर्ली सीट से दोबारा चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं उनकी मौसी के बेटे वरुण सरदेसाई वांद्रे पूर्व विधानसभा सीट से शिवसेना के टिकट पर चुनावी मैदान में हैं। आदित्य ठाकरे के चचेरे भाई और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख राज ठाकरे के बेटे अमित ठाकरे माहिम सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। गणेश नाइक और बेटे का चुनावी मुकाबला। गणेश नाइक, जो कि बीजेपी के उम्मीदवार हैं, एरोली सीट से चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि उनके बेटे संदीप नाइक एनसीपी एसपी के टिकट पर बेलापुर सीट से चुनावी मुकाबले में हैं। चुनावी मैदान में गावित परिवार। इस तरह महाराष्ट्र के मंत्री विजय कुमार गावित और उनकी बेटी और पूर्व सांसद हिना गावित भी चुनावी मैदान में हैं। मंत्री विजय कुमार गावित बीजेपी के उम्मीदवार के तौर पर नंदुरबार सीट से चुनावी मैदान में हैं, जबकि उनकी बेटी हिना गावित निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर अक्कल कुआ सीट से चुनाव लड़ रही हैं।
भुजबल और पाटिल परिवार का चुनावी मुकाबला। एनसीपी के मंत्री छगन भुजबल और उनके भतीजे समीर भुजबल भी चुनावी मैदान में हैं। छगन भुजबल येवला सीट से चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि समीर भुजबल नंदगांव सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनावी मैदान में हैं। वहीं एनसीपी एसपी प्रदेश प्रमुख जयंत पाटिल इस्लामपुर से चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि उनके भतीजे और महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री प्राजक्त तनपुरे पार्टी के टिकट पर राहुरी से चुनावी मैदान में हैं। चुनावी मैदान में शेलार परिवार। बीजेपी के मुंबई इकाई के अध्यक्ष आशीष शेलार और उनके भाई विनोद शेलार वांद्रे पश्चिम और मलाड पश्चिम सीट से चुनावी मैदान में हैं। हम्बाडे परिवार का चुनावी मुकाबला। नांदेड़ में संतुकराव हम्बाडे और उनके भाई मोहन राव हम्बाडे भी एक दूसरे के खिलाफ चुनावी मुकाबले में हैं। संतुकराव हम्बाडे नांदेड़ लोकसभा सीट से उपचुनाव लड़ रहे हैं, जबकि मोहन राव हम्बाडे कांग्रेस के टिकट पर नांदेड़ दक्षिण विधानसभा सीट से चुनावी जंग में हैं।